Hey guys, welcome to Devbhoomi career point. तो देखिए Uttarakhand Gk one liner भाग 113 है आज, और देखिए इसमें भी काफ़ी महत्वपूर्ण उत्तराखंड सामान्य ज्ञान के वन लाइनर आपको देखने को मिलेंगे। देखिए मैं आप सभी से बोलता हूँ, उत्तराखंड की प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी में आप लोग हैं तो आपके लिए ये सीरीज़ सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण और बेनिफिशियल है, क्योंकि इस सीरीज़ में आपको जो Uttarakhand Gk one liner मिलते हैं काफ़ी यूनिक होते हैं और काफ़ी पुस्तकों से चुन चुन कर मैं ये वन लाइनर आपके लिए लाता हूँ। उत्तराखंड की लोक संस्कृति, उत्तराखंड का भूगोल, इतिहास, उत्तराखंड स्टैटिक जीके, ठीक है, सभी प्रकार के मिश्रित क्वेश्चन आपको इस सीरीज़ के अंदर मिल जाते हैं और ये सीरीज़ काफ़ी महत्वपूर्ण है। उत्तराखंड पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा हो, लोअर पीएससी हो, उत्तराखंड समूह ग का एग्ज़ाम हो, या अभी जो उत्तराखंड में एक भर्ती आई है उत्तराखंड ग्रुप डी की, तो ऐसे क्वेश्चन पेपर बनेंगे जहाँ पे भी वहाँ पे उत्तराखंड संबंधी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, वेरियस क्वेश्चन, तो उन सभी का तोड़ आपको इसी सीरीज़ से मिल सकता है। तो इस सीरीज़ को बिल्कुल भी स्किप ना करें। आज देखेंगे चलिए भाग 113 में भी, आ, पार्ट 113 में भी काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चन यहाँ पे देखने को मिलेंगे आपको। फिर तो पहला है देखिए इसमें, ध्यान से आत्मचिकित्सा नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो ध्यान से आत्मचिकित्सा ये पुस्तक लिखी थी डॉक्टर पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल जी ने, ठीक है, ध्यान रखेंगे। देखिए डॉक्टर पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल को हम जानते हैं, हिंदी में डीलिट की उपाधि प्राप्त करने वाले पहले व्यक्ति थे, ठीक है, डीलिट डॉक्टर ऑफ लिटरेचर की उपाधि मिली थी इनको। जो इनका शोध हुआ था एक आ, हिंदी आ, में निर्गुणवाद वाला, ठीक है, उसके लिए इन्हें ये डीलिट की उपाधि दी गई थी और इसी को देखते हुए काफ़ी लोगों ने इन्हें फॉलो भी किया था बाद में और हिंदी में डीलिट की उपाधि प्राप्त की, मतलब पीएचडी की काफ़ी लोगों ने। तो हिंदी आ, में निर्गुण धारा या निर्गुणवाद काव्य जो है ये इन्हीं की देन है, इन्होंने काफ़ी रिसर्च किया था इस पर। और बोला जाता है कि दो साल के टाइम पीरियड में इन्होंने अपने आप पे कुछ प्रैक्टिकल किए, कुछ अपना जो छोटी छोटी डिजीज़ होते हैं उन पे प्रैक्टिकल किए और उसके बाद इन्होंने एक पुस्तक लिखी जिसको हम जानते हैं ध्यान से आत्मचिकित्सा, ठीक है। और पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल की मैं बात करूँ, इनका जन्म हुआ था 1901 में पौड़ी गढ़वाल में। नेक्स्ट देखिए लैंसडाउन वन प्रभाग की स्थापना किस वर्ष हुई थी, ठीक है, तो लैंसडाउन में देखिए वन प्रभाग स्थापित हुआ था सन अठारह सौ सत्तानवे में। बलडंग नामक आभूषण किस अंग में धारण किया जाता है? तो बलडंग जो आभूषण होता है दोस्तों ये गले में धारण किया जाता है। मुख्यतः यह चांदी का बना हुआ एक माला है, ठीक है, चांदी धातु की बनी हुई माला है, जिसको स्पेशली कौन सी जनजाति धारण करती है? भोटिया जनजाति की महिलाएं, ठीक है। तो यहाँ पे महत्वपूर्ण फैक्ट मिल गया आपको, बलडंग जो होता है गले का आभूषण है, चांदी धातु का बना होता है और भोटिया जनजाति की महिलाएं धारण करती हैं। हिम प्रदेश का एकांत कविता के लेखक कौन है? तो हिम प्रदेश का एकांत ये कविता लिखी थी चंद्र कुंवर बर्तवाल जी ने। देखिए बर्तवाल जी को हम जानते हैं, वैसे भी प्रकृति प्रेमी रहे थे, जितने भी रचनाएं हैं अधिकांश रचनाएं इनकी नेचर से रिलेटेड हैं, ठीक है, तो आप बिल्कुल ही गैस कर लेते हैं इसमें। अगला देखिए टिहरी नरेश जिनकी मृत्यु कार दुर्घटना में हुई थी, ठीक है, तो कौन सा टिहरी नरेश थे जिनकी मृत्यु कार दुर्घटना में हो गई थी? तो ये थे नरेंद्र शाह, ठीक है। तो नरेंद्र शाह देखिए नरेंद्र नगर से टिहरी की तरफ जा रहे थे 22 सितंबर 1950 को और कार दुर्घटना होने से इनकी मृत्यु हो गई थी।
अगला है हिमालय चित्र दर्शन नामक पुस्तक किसने लिखी थी? तो देखिए हिमालय चित्र दर्शन जो कि 1905 में पब्लिश हुई, ये पुस्तक लिखी थी महेशानंद नौटियाल जी ने, ठीक है। ध्यान रखेंगे महेशानंद नौटियाल, इनका जन्म हुआ था 1870 में पौड़ी गढ़वाल में। अगला देखिए गढ़वाल का द्वार देवता किस महापुरुष को कहा जाता है? ये भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, गढ़वाल का द्वार देवता। तो ये बोला जाता है देखिए धनीराम शर्मा जी को, ठीक है। धनीराम शर्मा जी का जन्म हुआ था दुगड्डा में 1872 में, इसलिए अब देखिए इनको क्यों द्वार देवता कहा जाता है गढ़वाल का, क्योंकि इन्होंने गढ़वाल क्षेत्र में बहुत ही ज़्यादा अच्छे अच्छे सामाजिक कार्य किए थे, ठीक है। इसके साथ साथ देखिए गढ़वाल का द्वार देवता इसलिए भी बोला जाता है इनको क्योंकि इन्होंने ही गढ़वाल की जो तत्कालीन मंडी थी दुगड्डा, ठीक है, दुगड्डा को बसाने का श्रेय भी अपने खेत में एक घर बनाया था इन्होंने सबसे पहले, और उसके बाद ही वहाँ पे धीरे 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 कालांतर में दुगड्डा बस गया था, ठीक है। तो दुगड्डा को बसाया इन्होंने, सामाजिक कार्य किए और इसके साथ साथ इन्होंने एक स्कूल की स्थापना भी की, ठीक है। स्कूल का नाम था श्री बद्रीश एंग्लो संस्कृत स्कूल, 1907 में स्थापित किया इन्होंने अपने स्वयं के खर्चे पे। तो इन्हीं कार्यों को देखते हुए इनको गढ़वाल का द्वार देवता कहा जाता है, ठीक है। ध्यान रखेंगे धनीराम शर्मा जी हो गए, घनानंद खंडूरी जी हो गए, मतलब जब 19वीं शताब्दी की मैं बात करूँ तो उसमें गढ़वाल क्षेत्र में ऐसे ऐसे दानवीर और धनी लोग थे जिन्होंने काफ़ी ज़्यादा सोशल वेलफेयर के काम किए थे, ठीक है। अगला देखिए उठा गढ़वालियों नामक कविता का प्रकाशन किस पत्र में हुआ था? महत्वपूर्ण है देखिए, तो उठा गढ़वालियों यो समय नी छी सैण को, ऐसी कविता थी, ठीक है। अब सोने का वक्त नहीं है, जागो तुम्हारे देश में क्या हो रहा है। मतलब कहीं ना कहीं जो ब्रिटिश हुकूमत थी उसकी दास्ता से लोगों को अवगत कराने के लिए श्री सत्यशरण रतूड़ी जी ने बहुत ही ये अच्छी पंक्तियाँ लिखी थी, बहुत ही ये उत्साहवर्धक पंक्तियाँ थी उठा गढ़वालिया। और ये गढ़वाली जो समाचार पत्र था उसके पहले अंक में मई 1905 में प्रकाशित हुई थी, ठीक है। और राइटर कौन थे इस कविता के? श्री सत्यशरण रतूड़ी जी। अगला देखिए हिमालय दिवस। तो हिमालय दिवस कब मनाया जाता है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे। और हिमालय दिवस नामक पुस्तक लिखी है अनिल जोशी ने, ठीक है। अनिल जोशी देखिए बहुत सामाजिक कार्यकर्ता के रूप में हम इनको जानते हैं, 2006 में पद्मश्री से भी सम्मानित किए गए। तो अनिल जोशी ने लिखी है हिमालय दिवस नामक पुस्तक। हिमालय दिवस कौन सी डेट को उत्तराखंड में सेलिब्रेट होता है, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। Next question is sappers and miners Paltan 1907 की स्थापना किसने की थी, ठीक है। तो देखिए सैपर्स एंड माइनर्स पलटन स्थापित हुई 1907 में। इसको स्थापित करने वाले व्यक्ति थे या राजा थे महाराजा कीर्ति शाह, ठीक है। तो कीर्ति शाह के टाइम पे स्थापित हुई थी। नंदा देवी चोटी पर आरोहण करने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? देखिए नंदा देवी चोटी के साथ बहुत से मिथक जुड़े हुए हैं, ठीक है, बहुत सी किंवदंतियाँ भी जुड़ी हुई हैं। बोला जाता है कि पहाड़ी अपना रंग बदलते रहते हैं, आज तक कोई भी इसको सफल आरोहण इसका कर नहीं पाया, ठीक है। ओडेल टिलमैन ने भी इसकी कोशिश की थी। देखिए कई जगह पर 1936 दिया है, कुछ बुक्स में 1934 दिया है, लेकिन मैक्सिमम बुक्स में 36 ही माना गया है, ठीक है। तो ओडेल टिलमैन ने भी इस पर आरोहण किया, यद्यपि वो चोटी फतह तो नहीं कर पाया। देखिए देवभूमि है ये हमारा, गॉड लैंड बोलते हैं देवभूमि। तो यहाँ पर जो ऐसे पर्वत होते हैं, इन पर्वतों पर कुछ ना कुछ चमत्कारिक शक्तियाँ तो ज़रूर होती हैं, ठीक है। आज तक कोई भी व्यक्ति नंदा देवी की शीर्ष चोटी तक नहीं पहुँच पाया है। उससे कुछ नीचे तक ओडेल टिलमैन चढ़ाई करके वापस आ गया था। उसने एक्सपीरियंस भी शेयर किया था कि पहाड़ी पे कुछ विचित्र घटनाएं भी हुई, ठीक है। तो लेकिन अगर क्वेश्चन बनता है, बहुत बार क्वेश्चन पूर्व परीक्षाओं में बना है, तो ओडेल टिलमैन ही इसका सही आंसर है, ठीक है। अगला देखिए, मध्यकालीन उत्तराखंड में घोड़ालो क्या था, ये भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो देखिए, चंद वंश के समय पे जो चंद शासनकाल था, चंद शासनकाल में जो चंद शासक थे वो अपने घोड़ों के मेंटेनेंस के लिए जनता से मांग कर लेते थे, ठीक है। किसी भी समय लिया जा सकता था ये टैक्स, घोड़ों के रखरखाव के लिए, अस्तबल के लिए, मेंटेनेंस के लिए, उनके खान पान के लिए। और या तो ये कर के रूप में था, दस्तूर था, मतलब जिसकी जो मर्जी, ऐसा कोई फिक्स चार्ज नहीं था इसका, इसलिए दस्तूर भी लिखा मैंने यहाँ पे, ठीक है। जैसे कोई सेठ आदमी है, उसने एक रुपये टैक्स दे दिया, कोई गरीब है तो उसने एक पैसा दे दिया, ठीक है। तो ये एक टैक्स था चंद शासनकाल में घोड़ालो, जो कि घोड़ों के देखरेख के लिए लिया जाता था। अगला देखिए, राज्य के किस मेले या उत्सव को जानती का मेला भी कहा जाता है? तो कौन सा मेला है राज्य का जिसको स्थानीय भाषा में जानती का मेला कहा जाता है? तो यह है पांडुकेश्वर उत्सव, ठीक है। पांडुकेश्वर उत्सव दोस्तों, ये बद्रीनाथ धाम से कुछ दूरी पर पांडुकेश्वर जो प्लेस है वहाँ पे आयोजित होता है, चमोली जनपद में, ठीक है। और जो लोकल लोग हैं, लोकल्स इसको क्या बोलते हैं, जानती का मेला। मध्यकालीन उत्तराखंड में तंडुल दिव्य क्या था, ठीक है। तो देखिए, मैं आपको बता चुका हूँ उत्तराखंड का में जो गोरखा शासन था, उत्तराखंड में जो अभी हम घोड़ालो पड़ा ऊपर चंद शासन था या पंवार वंश था, इन सभी की पूरी जो कोर्स होता है उत्तराखंड के इतिहास का वो Unacademy लर्निंग ऐप पर मैंने दिया है इसका। और मेरी जो Unacademy लर्निंग ऐप की आईडी है उसका लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, तो आप जाइए वहाँ पे देखिए, पूरा उत्तराखंड का इतिहास है संक्षिप्त में। तो वहाँ पे मैंने बताया था गोरखा शासनकाल में अनेक प्रकार के दीप या दिव्य प्रचलित थे, ठीक है, दीप या दिव्य, जिसमें था गोला दीप था, तराजू दीप था, अज दीप था, ठीक है, बहुत से दीप थे। इन्हीं में एक तन, तंडुल दिव्य भी था, ठीक है। दंड, ये दंड प्रथा का एक प्रकार था। तंडुल दिव्य में क्या होता था देखिए दोस्तों, जो ओखल में कूटे हुए चावल होते थे ना, चावल, उन चावलों को एक पात्र में भिगा दिया जाता था रात में, ठीक है। और प्रातःकाल में दोषी और जो वादी है दोनों को वो चावल दिया जाता था खाने को, ठीक है। तो दोनों को तीन तीन मुट्ठी चावल दिया जाता था चबाने को, और उसके बाद भोजपत्र में उस चावल के दानों को थूकने को कहा जाता था, और जिसके मुंह से रक्त कण प्राप्त होते थे तो उसे दोषी मान लिया जाता था, ठीक है। अब उसमें होता होगा कुछ ऐसी दैविक शक्तियों की वजह से या या भ्रांति थी, पता नहीं क्या था। इस प्रकार के नियम कानून थे गोरखा शासन में, बड़े ही विचित्र और भयंकर दंड प्रणाली थी गोरखा शासकों की। अगला देखिए, मसूरी में चंद्रबल्लभ छात्रवृत्ति ट्रस्ट की स्थापना किसने की थी? तो यहाँ पे देखिए हम जिक्र कर रहे हैं घनानंद खंडूरी जी, जिनको गढ़वाल का कर्ण भी कहा जाता है, गढ़वाल का दानवीर कर्ण भी बोला जाता है, ठीक है। इन्होंने बहुत सारा डोनेशन किया था अपने टाइम पे, बहुत सेठ आदमी थे ये। और इन्होंने देखिए, इनके छोटे भाई थे चंद्रबल्लभ जी, चंद्रबल्लभ का अकाल मृत्यु हो गई, तो इन्होंने क्या किया, गढ़वाली क्षेत्र के साहित्यकारों को प्रोत्साहन प्रदान करने हेतु चंद्रबल्लभ छात्रवृत्ति ट्रस्ट की स्थापना की थी। इसके साथ साथ जो गरीब वंचित गरीब वंचित वर्ग के जो छात्र होते थे उसमें जो पढ़ाई नहीं कर पाते थे अफोर्ड और मेधावी होते थे, उनको यहाँ से स्कॉलरशिप मिलती थी, ठीक है। देखिए घनानंद खंडूरी जी वही व्यक्ति थे दोस्तों जिन्होंने बैरिस्टर मुकुंदी लाल जी को बैरिस्टर बनने के लिए इंग्लैंड भेजा था अपने खर्चे पे, ठीक है। ये भी महत्वपूर्ण पॉइंट है, वरना मुकुंदी लाल यहाँ पे बैरिस्टर नहीं होते। तो मुकुंदी लाल का पूरा खर्चा घनानंद खंडूरी जी ने उठाया। मुकुंदी लाल जी बैरिस्टर की डिग्री लेने गए, वकील की डिग्री एलएलबी करने के लिए इंग्लैंड गए थे, ठीक है, पूरा खर्चा। तो ऐसे बड़े बड़े काम किए थे घनानंद खंडूरी जी ने गढ़वाल में, इसलिए इनको गढ़वाल का कर्ण या दानवीर भी कहा जाता है। प्रसिद्ध धौली नाग मंदिर किस जनपद में स्थित है? तो देखिए नाग देवता का प्रसिद्ध मंदिर धौली नाग मंदिर ये बागेश्वर जनपद में स्थित है। बागेश्वर में एक गांव है खंतोली गांव, तो खंतोली गांव में लोकेटेड है धौली नाग मंदिर। नबू सामो नामक कृषि उत्सव किस जनजाति से संबंधित है? तो महत्वपूर्ण क्वेश्चन है देखिए नबू सामो। तो नबू सामो देखिए एक कृषक उत्सव है दोस्तों। ये दारमा घाटी जो है धारचूला पिथौरागढ़, वहाँ के भोटिया और सौका जनजाति के लोग इस कृषि उत्सव को मनाते हैं। नबू सामो, ठीक है, इसमें क्या होता है कि देखिए जो कृषि कार्यों में बाधा पहुंचाने वाले कीड़े होते हैं, कीड़े, ठीक है, कीट होते हैं, जो कीड़े होते हैं, उन कीटों को इकट्ठा किया जाता है इसमें, ठीक है। और उसके बाद उन कीटों को इकट्ठा करने के बाद एक मेढ़ा लाया जाता है, मेढ़ा मतलब भेड़ लाया जाता है, और उस भेड़ की बलि दी जाती है। और बलि में जो सिर वाला भाग होता है उसके साथ उन जमा किए हुए कीड़ों की पोटली को फेंक दिया जाता है और बचे हुए धड़ को ये आपस में जो मांस होता है उसको पकाकर खाया जाता है, ठीक है। और इस प्रथा को करने के बाद, नबू सामो नामक प्रथा को करने के बाद इन लोगों का मानना यह होता है कि मिट्टी में कोई भी कीट नहीं लगेगा और फसल काफ़ी अच्छी होगी, ठीक है। तो जो फसल को हानि पहुंचाने वाले कीट हैं उनके निस्तारण के लिए की जाने वाली एक पारंपरिक ये विधि है नबू सामो कृषि उत्सव। अगला देखिए ढूंढी प्रयाग किस जनपद में स्थित है, ठीक है। तो ढूंढी प्रयाग स्थित है दोस्तों टिहरी गढ़वाल में। यहाँ पर अलकनंदा व ढूंढी नदी का संगम होता है, ठीक है। और देखिए ढूंढी ऋषि की तपस्थली के रूप में भी इसको जाना जाता है, इस संगम स्थल को, ढूंढी प्रयाग को। अगला देखिए राज्य के किस धाम को विशालपुरी कहा जाता है, महत्वपूर्ण है देखिए, तो बद्रीनाथ धाम चमोली, इसको विशालपुरी भी कहा जाता है और इसको नारायण तपोभूमि भी कहा जाता है। अगला देखिए माउंट मुंबा किस जनपद में स्थित है। देखिए करंट में अभी थोड़ा ये रिसेंट न्यूज़ रही थी कि माउंट मुंबा को फतेह किया है इस बार नेहरू पर्वतारोहण संस्थान के कुछ पर्वतारोहियों ने, जो कि मैं करंट अफेयर के सीजन में दूंगा आपको, ठीक है, करंट अफेयर के सेशन में दूंगा, माफ़ कीजिएगा। तो करंट अफेयर जो अभी आएंगे ना सितंबर माह के अक्टूबर में, उसमें आपको मैं बताऊंगा मुंबा चोटी। तो लेकिन आपको याद रखना है क्वेश्चन बनते हैं ऐसे ही, जो करंट इवेंट हुआ है और कहीं पे कोई नई चोटी है, नया ग्लेशियर है, ऐसे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं Ukpsc के एग्जाम में। तो माउंट मुंबा लोकेटेड है जो हमारा उत्तरकाशी और तिब्बत का बॉर्डर है ना, उस बॉर्डर पे लोकेटेड है माउंट मुंबा, ठीक है।
नेलांग घाटी के आसपास। अगला देखिए, किस पुस्तक में कुमाऊं को कुमाऊंगढ़ कहा गया है? ये भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। देखिए, पृथ्वीराज रासो नामक पुस्तक में कुमाऊं को कुमाऊंगढ़ कहा गया है। अब आप क्वेश्चन का आंसर करेंगे, पृथ्वीराज रासो के राइटर कौन है, किसने लिखी थी पृथ्वीराज रासो? ये जीएस का क्वेश्चन भी है, ठीक है, बनता है जीके में भी। अगला देखिए, जागेश्वर के ज्योतिर्लिंग का प्रवेश द्वार किसे कहा जाता है? तो जागेश्वर का जो ज्योतिर्लिंग है इसका प्रवेश द्वार बोला जाता है दंडेश्वर शिवालय को, ठीक है। तो देखिए, जागेश्वर मंदिरों का समूह है, वहाँ पे दंडेश्वर जो मंदिर है इसको जागेश्वर के ज्योतिर्लिंग का प्रवेश द्वार कहा जाता है। ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। नैनीताल बैंक की स्थापना कब हुई थी? देखिए, मैंने कम्युनिटी टैब में भी क्वेश्चन पूछा था, इसलिए मैंने यहाँ पे बताना आवश्यक समझा इसको। काफ़ी लोगों ने गलत आंसर दिए थे वहाँ पे इसके। नैनीताल बैंक की स्थापना हुई थी 31 जुलाई 1922 को। और नैनीताल बैंक देखिए एक क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक है ये, और इसको स्थापित करने में जो श्रेय जाता है वो जाता है भारत रत्न पंडित गोविंद बल्लभ पंत जी को, ठीक है। उनके प्रयासों से ही 31 जुलाई 1922 को नैनीताल बैंक की स्थापना हुई थी। आज बहुत बड़ा कारोबार है नैनीताल बैंक का। नेक्स्ट है देखिए, अरुंडेल कॉटेज से संबंधित व्यक्ति कौन है? तो देखिए, अरुंडेल कॉटेज जो है ये काला ढूंगी में स्थित है, हल्द्वानी से आगे काला ढूंगी, और ये आवास स्थल रहे रहा है किसका? मशहूर जो पर्यावरणविद थे हमारे राज्य के और शिकारी थे, Edward James A Jim Corbett. देखिए महत्वपूर्ण है, जिम कार्बेट का पूरा नाम आपको आना चाहिए, किसी एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है कि जो जिम कार्बेट थे उनका पूरा नाम क्या था। तो जिम कार्बेट का पूरा नाम है Edward James A Jim Corbett. इनका जन्म हुआ था 1875 में, ध्यान रखेंगे, और इनकी जो मृत्यु हुई थी वो नैरोबी में हो गई थी, केन्या में, ठीक है। तो अरुंडेल कॉटेज जो था इनका काला ढूंगी में स्थित था। और बात करूँ मैं जो इनका नैनीताल स्थित आवास था उसको बोला जाता था गर्नी हाउस, ठीक है, जहाँ पे अपनी बहन मैगी के साथ रहते थे। नैनीताल वाला आवास स्थल गर्नी हाउस था, जबकि कालाढूंगी का जो आवास स्थल था वो अरुंडेल कॉटेज था। आज भी अगर आप कालाढूंगी विजिट करेंगे तो वहाँ पे ये जो कॉटेज था इनका, इसको अब म्यूजियम बना दिया गया है। इनसे संबंधित जो भी चीज़ें हैं, वस्तुएं हैं, उनको वहाँ पे संभाल के रखा गया है, ठीक है। अगला देखिए, डाको नामक वैवाहिक परंपरा किस जनजाति से संबंधित है? तो देखिए एक जनजाति है जौनसारी जनजाति, जिसमें डाको नामक एक वैवाहिक परंपरा होती है। विवाह से जुड़ी हुई परंपरा का एक बोधक शब्द है डाको। इसमें होता क्या है देखिए दोस्तों, जब बारात दुल्हन के वहाँ पहुँचने वाली होती है तो दुल्हन के घर से कुछ दूरी पर एक गेट बना दिया जाता है, ठीक है, गेट, ठीक है, और उस गेट पर एक कद्दू रख दिया जाता है। तो बारात जब प्रवेश करती है तो इस कद्दू को काट दिया जाता है और बारात इसी गेट से होकर प्रवेश करती है। इसी गेट को, इसको बनाने की रस्म को डाको कहा जाता है। ऐसा इसलिए किया जाता है ताकि किसी भी अनिष्ट होने से बच सके, वहाँ पे कोई भी अनिष्ट या कोई भी व्यवधान शादी में पैदा ना हो, ठीक है। तो डाको जो वैवाहिक परंपरा है जौनसारी में प्रचलित है।
अगला देखिए, रूपिन व सुपिन नदियों के संगम पर स्थित मंदिर कौन सा है? तो देखिए रूपिन व सुपिन मंदिर, माफ कीजिएगा, रूपिन व सुपिन नदियाँ, इनके संगम पर स्थित मंदिर है पोखू देवता का मंदिर। ठीक है, आप बताइए इसकी लोकेशन मैंने प्रीवियस आपको पार्ट में बताया है, पोखू देवता का मंदिर किस जनपद में स्थित है। ठीक है, तो लोकेशन आपको पता होनी चाहिए। अगला देखिए, सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीश बनने वाले राज्य के प्रथम व्यक्ति कौन थे? तो उत्तराखंड से कौन था पहला व्यक्ति जो सर्वोच्च न्यायालय में, मतलब सुप्रीम कोर्ट में एक जज रहा? ठीक है, तो ये थे तारादत्त उनियाल जी। ठीक है, तारादत्त उनियाल जी। तो दोस्तों ये था आज Uttarakhand Gk one liner part 113। ठीक है, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पे आपने देखे होंगे। और देखिए दोस्तों, एक भी क्वेश्चन आपने मिस नहीं करना है, स्किप नहीं करना है। मैं बहुत सारे बुक्स से डाटा कलेक्ट करता हूँ, मैं कितने बुक्स के आपको नाम बताऊँ, लाइब्रेरी से बुक निकाल के लाता हूँ, उसके साथ साथ बहुत सी बुक मैंने परचेज किया आप लोगों के लिए, तो वहाँ से ढूंढ ढूंढ कर मैं एक एक वन लाइनर प्रिपेयर करता हूँ। तो वीडियो अच्छा लगा लाइक करना, शेयर करना ना भूलें दोस्तों। साथ ही देखिए मैं बोलना चाहूँगा, Uttarakhand Gk one liner book अभी तक नहीं लिया आपने, भाग एक भाग दो ज़रूर लें। साथ ही उत्तराखंड का इतिहास ई बुक भी ज़रूर लें, उत्तराखंड ज्ञान कोश भी ले लें। ये चार किताबें काफ़ी महत्वपूर्ण हैं उत्तराखंड को करीब से जानने के लिए। मैंने बहुत मेहनत करके इन बुक्स को प्रिपेयर किया है ताकि बजट में बहुत ही सस्ती है, नाम मात्र मूल्य है, और साथ ही बहुत ही यूनिक कंटेंट इसके अंदर आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, जो कि बाज़ार में, जो बाज़ार में तो देखिए बहुत ही भेड़ बकरियों वाला सीन हो गया आज की डेट में, इतनी किताबें आ गई, इतने पब्लिशिंग है, हाउस है, कोई मतलब उनके पास, लेकिन सोर्स कहाँ से वो लाते हैं कोई पता नहीं है। ठीक है, तो देखिए दोस्तों आप बिलीव कीजिए जितने भी क्वेश्चन आएंगे यहीं से आएंगे। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चनों की श्रृंखला है, इसको बिल्कुल मिस नहीं करना आपने। ठीक है, so thank you for watching guys. अपना ध्यान रखें, अच्छे से स्टडी करें, मेहनत करें। जय हिंद, वंदे मातरम, जय देवभूमि।